हेलो फेम्स, वेलकम बैग, मैं हूँ अभी अग्रोहा धाम मंदिर में, मंदिर खुल चुका है, तो चलिए दर्शन कर लेते हैं देखिए ये माहा लक्ष्मी जी का मंदिर है, और आप दर्शन कीजिए माता की कितनी सुन्दर मूर्ती बनी हुई है और कितनी अच्छे तरीके से सजाया भी गया है मां को दोस्तों मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था कि मैं आपको अग्रोहा धाम की गुफाओं में लेके जाऊंगी तो चलिए चलते हैं गुफाओं के दर्शन की ओर देखिए कितने अच्छी तरह से बनाई गई हैं गुफाओं देखने में लग रही है कि जैसे प्लकुल असली हैं पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि ये गुफाओं असली नहीं हैं इनका निर्मान प्राकर्तिक तरीके से नहीं हुआ है बलकि जब ये मंदिर बनाया ग और आके जाकर जब ये गुफा में हम आगे बढ़ते जाएंगे तब अंगा जाकर छोटे-छोटे मंदिर बने हुए हैं तो चलिए चलते हैं अभी हम जा रहे हैं अमर नाथ गुफा में आप देख सकते हैं कि बिल्कुल असली लग रहे हैं ये गुफाएं अंधेरा भी है इनमें थोड़ा सा और कहीं पे नीचे उतरती हैं सीडियां कहीं पे उपर जाती हैं देखने में बिल्कुल असली है धीरे धीरे हम आगे बढ़ रहे हैं और देखिए यहां पर आके बिल देखिए यहां पर भूले नाज जी का शिवलिंग और आप एक बार दर्शन कर लीजिए यहां पर कुछ और श्रधालू भी है यह शिवलिंग तो आप दर्शन कीजिए दोस्तों अब यहां पर मैं एक और मंदिर में आ गई हूँ बोले नाज जी के मंदिर से आगे आके यहां पर भी आप भगवान जी के दर्शन कर लीजिए फिर हम आगे बढ़ते हैं अब इस गुफा से बाहर निकलने का जो रास्ता है यह शेर के मुख बना हुआ है इसके अंदर से मुझे जाना पड़ेगा अब मैं जा रही हूँ और यह रास्ता निकलेगा दोस्तों सीधा बाहर की और और वहां से निकल के दूसरी तरफ हमें जाके मिलेगी एक और गुफा में किन का मंदिर है दोस्तों देखिए यह हम जा रहे हैं एक पूल बना हुआ है लकडी का जो हमें दूसरी तरफ लेके जाएगा एक और गुफा की और आप देख सकते हैं कि यह बिल्कुल इस सरह से जैसे पहाडों पर होता है एक पहाड से दूसरी तरफ हमें जा और मेरे पीछे एक कपल आ रहा है जिसमें से वह एक लड़की जो है वो काफी डरी हुई है पर मुझे डर नहीं लगता और मेरे लिए यह बड़ा ही रॉमांचक है अब हम पहुंच चुके हैं दूसरी तरफ तो इसमें हम आगे चल के देखेंगे कि किन की गुफा आएगी दोस्तों देखिए अब हम जा रहे हैं माता वैशनो देवी जी की गुफा में और चलिए चलते हैं प्रवेश हमने अभी कर लिया है यह माता की चरण पादुका यहां पे बनाई हुई है आप एक पर दर्शन कीजिए फिर हम आगे बढ़ते हैं यहां आके बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि जैसे हम जो वैशनो देवी की गुफा है जम्मू कट्रा में हमें बिल्कुल वैसी फीलिंग आ रही है आके कि बिल्कुल हम एक ऐसी गुफा के अंदर ही आ गए है और देखिए मैं एक बात आपको बताओं कि यहां पे हर जगे लिखा हुआ है थोड़ी थोड़ी दूरी पे कि आप कैमरे की नजरों में है तो बिल्कुल सेफ है यह जगे यहां पे डरने की कोई बात नहीं है यहां पे चोटा समंदिर बना हुआ है अगर आप लोग वैशनो देवी गए है तो आपको पता होगा कि माता के भवन की ओर जाते हुए बीच में अर्धकुआरी का मंदिर आता है तो ऐसे ही यह चोटा समंदिर यहां पे बनाया हुआ है और यहां से निकलके हम जाएंगे यहां पे वैशनो देवी माता का में भवन जो बना हुआ है उसकी ओर यहां से दोस्तों नीचे की तरफ उतरते हैं देखिए बीकुल कितना अच्छा यह बना हुआ है मैं यह सोचके मुझे बड़ी अच्छा सा पील हो रहा है कि किसका आइडिया होगा यह जब मंदिर का न दर्शन करवा देते हैं यहां पे वैशनो देवी माता के दर्शन करवा देते हैं बहुत ही अलग ही नजारा है यहां का और यह है माता का भवन यहां से मुझे गूफा में से निकल के जाना होगा जैसे वैशनो देवी माता के गूफा में से निकल जाते हैं मेरे आब आके यहां पे कुछ फ्लोग हैं तो वो निकल जाएंगे तो मैं भी इस गुफा में परफेश करूँगी आप बने रहे हैं मेरे साथ दोस्तों यह बहुत अमेजिंग जगे हैं यह देखिए में इस गुफा से जा रही हूं आगे पंडिक जी बैठे हुए हैं और देखिए यहां पे तीन पिंद रखे हुए हैं जैसे वैश्णो देवी जब हम जाते हैं कट्रा में तो वहां पे जैसे माता की मूरत ना होके तीन पिंद हैं सेम वैसे ही यहां पे भी तीन पिंद हैं आप दर्शिन कर लीजिए और अभी मुझे पंडिजी ने तिलक भी लगा दिया है प्रशाद भी मैंने ले लिया है अब मैं जा रही हूँ बाहर की ओर यह रास्ता हमें यहां से गुफाओं से बाहर लेके जाएगा दोस्टों कुछ और भी गुफाएं हैं यहां पर अभी वहां पे बंद हैं शायद बनातीज की ते शी हंच हम आप अब मुद्र आप बन ज 용ते रुड़ दे मुद्रकोल ही बनाया हुए वही हुआ शुरुआप उससे रूH है नेने थिम कूले बनानने श्री economist जन और बनातीज हनाम रुड जो पर शुरुड़ाइबyl की तो मैं आपको बता दूँ जैसे श्री राम जी के खटना करम को यहां पे दिखाया गया है सिर्फ वैसे ही श्री कृष्ण जी के खटना करम की भी एक जगे है जहां पे उनकी जहांकिया दिखाई देती है पर अभी वह बंद है तो आज मैं आपको श्री राम जी की ही जनम लीला अब देखिए ये गुरू परिचर्चा जब वह आश्रम में गए थे शिक्षा दिख्षा लेने के लिए श्री राम जी उस समय की है एक गटना को बहुत ही अच्छे तरीके से दिखाये गया है यह ताड़ का वद जब किया था श्री राम जी ने यह उस समय का चितनन किया ह हुआ है कि यह श्री राम जी और सीता जी का स्वेंबर जब उन्होंने धनुष जो था उसको तोड़ के और सीता जी को यह साथ उन्होंने विभा किया था यह उस समय का था मैं आपको एक और बात बतातूं कि यह इतना गजब का इधर नजारा है आप इधर आईए और सिर्फ दस रूपे के टिकट यहां पे मिलेगी आपको और दस रूपे के टिकट के अंदर ही आप पूरी उनकी श्री राम जी की जनम से लेके मृत्यू तक के सारे घटना करम का चित्रन आप यहां पर देख पाएंगे और मैं दावे के साथ कह सकता हूं आप एक बार इस जगह पे आएंगे तो अब बहुत अच्छा लगेगा यह बहुत मिलाप का ग्रीशे है कि एक घटना करम है आपने रामायन टीवी में भी देखी होगी किताबों में भी पढ़ी होगी तो आपको पता लग जाएगा जाके कि कोई चीज उन्होंने नहीं नहीं छोड़ी है उनके जो में में जो भी घटना करम होए थे श्री राम जी के जीवन में वो सब दिखाए गए है यहां पर बाली और सुग्रीव का संग्रा में पीछे था जब रावन जो थे वो सीटाची को उठाके लेकर जा रहे थे यह युद का द्रिश्य है तो इस तरह से यह सारी जांकिया यहां पे दिखाए गई है आप एक बार इस जगह पे जरूर आईएगा तो दोस्तों मैंने आपको दर्शन करबा दिये हैं पूरे अग्रोहा धाम के और यहां पे मैं आपको बोलूँगे कि आप इस जगह को विजिट जरूर कीजिएगा यह बहुत ही अच्छी जगह है दर्शन करने के लिए अपनी फैमिली के साथ आप यहां आईएगा बहुत अच्छा लगेगा आपको आके और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा और साथ ही मेरे चैनल को